नमस्कार, प्रस्तुत कर रही हूँ शरत चंद्र चट्टोपाध्याय द्वारा लिखा गया एक उपन्यास, श्रीकांत। श्रीकांत एक आत्मकथात्मक शैली में लिखी गई शरत चंद्र की सबसे यादगार और सबसे रोचक कथाओं में से एक है, जो पुरुष प्रधान समाज होने के बावजूद महिला के भावनात्मक सोच पर अच्छी तरह से पकड़ रखते हैं। दोस्तों, अगर आपको मेरे चैनल के कंटेंट अच्छे लगते हो तो मैं आपसे अनुरोध करूँगी कि मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस करें, ताकि मेरे द्वारा अपलोड की हुई कहानियाँ सबसे पहले आप तक पहुँचे। धन्यवाद। तो आइए सुनते हैं श्रीकांत। मेरी सारी ज़िंदगी घूमने में ही बीती है। इस घुमक्कड़ जीवन के तीसरे पहर में खड़े होकर उसे एक अध्यापक को सुनाते हुए आज मुझे न जाने कितनी ही बातें याद आ रही हैं। यूँ घूमते फिरते ही तो मैं बच्चे से बूढ़ा हुआ हूँ। अपने पराये सभी के मुँह से अपने संबंध में केवल छी छी सुनते सुनते मैं अपनी ज़िंदगी को एक बड़ी भारी छी छी के सिवाय और कुछ भी न समझ सका। किंतु बहुत काल के बाद जब आज मैं कुछ याद और कुछ भूली हुई कहानी की माला गूंदने बैठा हूँ और सोचता हूँ कि जीवन के उस प्रभात में ही क्यों मुझ पर उस सुदीर्घ चीची की भूमिका अंकित हो गई थी, तब हठात यह संदेह होने लगता है कि सब लोग इस चीची को जितनी बड़ी बनाकर देखते थे, उतनी बड़ी शायद वह नहीं थी। जान पड़ता है भगवान जिसे अपनी सृष्टि के ठीक बीच जबरन ढकेल देते हैं, शायद उसे भला लड़का कहलाकर एग्ज़ाम पास करने की सुविधा नहीं देते और न ही उसे गाड़ी घोड़े पालकी पर लाव लश्कर के साथ भ्रमण करके कहानी नाम देकर छपाने की ही अभिरुचि देते हैं। उसे तो बुद्धि शायद वे कुछ देते हैं, परंतु दुनिया के लोग उसे सुबुद्धि नहीं कहते। इसी कारण उसकी प्रवृत्ति ऐसी असंगत, ऐसी निराली होती है और उसके देखने की चीज़ें और जानने की तृष्णा स्वभावतः ऐसी बेजोड़ होती है कि यदि उसका वर्णन किया जाए तो शायद सुबुद्धि वाले हंसते हंसते मर जाएं। उसके बाद वह मंद बालक न जाने किस तरह अनादर और अवहेलना के कारण बुरों के आकर्षण से और भी बुरा होकर धक्के और ठोकरें खाता हुआ अज्ञात रूप से अंत में किसी दिन अपक्षय की झोली कंधों पर रखकर कहीं चल देता है और बहुत समय तक उसका कोई अता पता नहीं लगता। अतएव इन सब बातों को रहने देता हूँ। जो कुछ कहने बैठा हूँ वही कहता हूँ, परंतु कहने से ही तो कहना नहीं हो जाता। भ्रमण करना एक बात है और उसका वर्णन करना दूसरी बात। जिसके भी दो पैर हैं वह भ्रमण कर सकता है, किंतु दो हाथ होने से ही तो किसी से लिखा नहीं जा सकता। लिखना तो बड़ा कठिन है। अलावे इसके बड़ी भारी मुश्किल यह है कि भगवान ने मेरे भीतर कल्पना कवित्व की एक बूंद भी न डाली है।
इन अभागिनी आंखों से जो कुछ दिखता है ठीक वही देखता हूँ। वृक्ष को ठीक वृक्ष ही देखता हूँ और पहाड़ पर्वतों को पहाड़ पर्वत। जल की ओर देखने से वह जल के सिवाय और कुछ नहीं जान पड़ता। आकाश में बादलों की तरफ आंखें फाड़ कर देखते देखते मेरी गर्दन अवश्य दुखने लगी है। बादल ही बादल नजर आए हैं, उनमें किसी की निबिड़ केश राशि तो क्या दिखेगी, कभी बाल का टुकड़ा भी खोजे न मिला। चंद्रमा की ओर देखते देखते आंखें पथरा गई हैं, परंतु उसमें भी कभी किसी का मुख वुख नजर न आया। इस प्रकार भगवान ने ही जिसकी विडंबना की हो, उसके द्वारा कवित्व सृष्टि कैसे हो सकती है? यदि हो सकती है तो केवल यही कि वह सच सच बात सीधी तरह से कह दे। इसलिए मैं भी यही करूँगा। किंतु मैं घुमक्कड़ क्यों हो गया, यह बताने के लिए पहले उस व्यक्ति का कुछ परिचय देना आवश्यक है जिसने जीवन के प्रभात में ही मुझे इस नशे में मत्त कर दिया था। उसका नाम था इंद्रनाथ। हम दोनों का प्रथम परिचय एक फुटबॉल मैच में हुआ। जानते नहीं कि आज वह जीवित भी है या नहीं, क्योंकि बरसों पहले एक दिन वह बड़े सुबह उठकर घर बार, जमीन जायदाद और अपने कुटुंब को छोड़कर केवल एक धोती लेकर कहीं चला गया और फिर लौट कर नहीं आया। ओह, वह दिन आज किस तरह याद है। स्कूल के मैदान में बंगाली और मुसलमान छात्रों में फुटबॉल मैच था। संध्या हो रही थी। मैं मगन होकर मैच देख रहा था। मेरे आनंद की सीमा न थी। सहसा, अरे यह क्या, तड़ातड़ तड़ातड़ शब्द और मारो साले को पकड़ो साले को की पुकार मच गई। मैं विह्वल सा हो गया। दो तीन मिनट बस, इतने में कौन कहाँ गायब हो गया निश्चय ही न कर पाया। ठीक तौर पर तब पता लगा जब मेरी पीठ पर आकर एक छतरी का पूरा बेंत तड़ाक से टूट गया और भी दो तीन बेंत सिर पे और पीठ पर पड़ने को उद्धत दिखे। देखा, पांच सात मुसलमान छोकरों ने मेरे चारों ओर व्यूह रचना कर ली है और भाग जाने को जरा सा भी रास्ता न छोड़ा है। और भी एक बेंत, उसके बाद और भी एक। ठीक इसी समय जो मनुष्य बिजली के वेग से उस व्यूह को भेदता हुआ मेरे आगे आकर खड़ा हो गया, वह था इंद्रनाथ। रंग उसका काला था, नाक वंशी के समान, कपाल प्रशस्त और सुडौल, मुख पर दो चार चेचक के दाग, ऊंचाई मेरे बराबर ही थी, किंतु उम्र मुझसे कुछ अधिक। कहने लगा, कोई डर नहीं है, तुम मेरे पीछे पीछे बाहर निकल आओ। उस लड़के की छाती में जो साहस और करुणा थी वह दुर्लभ होते हुए भी शायद असाधारण नहीं थी, परंतु इसमें जरा भी संदेह नहीं कि उसके दोनों हाथ असाधारण थे। यही नहीं, वे बहुत बलिष्ठ थे, वरन लंबाई में भी घुटनों तक पहुंचते थे। सिवाय इसके उसे एक यह असुविधा भी थी कि जो उसे जानता नहीं था उसके मन में यह आशंका भी न हो सकती थी कि विवाद के समय यह भला आदमी अकस्मात अपना तीन हाथ लंबा हाथ बाहर निकालकर मेरी नाक पर एकाएक इस अंदाज में घूंसा मार सकेगा। वह घूंसा क्या था, उसे बाज का पंजा कहना ही अधिक उपयुक्त होगा।
दो ही मिनट के भीतर मैं उसकी पीठ से सटा हुआ बाहर आ गया और तब इंद्र ने बिना किसी आडंबर के कहा, भागो। भागना शुरू करके मैंने पूछा, और तुम? उसने रुखाई से जवाब दिया, अरे तो भाग गधे कहीं के, गधा हो या चाहे जो हो, मुझे खूब याद है। मैंने हठात लौटकर और खड़े होकर कहा, नहीं, मैं नहीं भागूंगा। बचपन में मारपीट किसने न की होगी, परंतु मैं था गांव का लड़का। दो तीन महीने पहले ही लिखने पढ़ने के लिए शहर में बुआ जी के यहाँ आया था। इसके पहले इस प्रकार दल बांधकर न तो मैंने मारपीट ही की थी और न ही किसी दिन इस तरह दो पूरे छतरी की बेत ही मेरे पीठ पर टूटी थी। फिर भी मैं अकेला न भाग सका। इंद्र ने एक बार मेरे मुंह की ओर देखकर कहा, नहीं भागेगा तो क्या खड़े खड़े मार खाएगा? देख उस तरफ से वे लोग आ रहे हैं। अच्छा चल चल फिर खूब कस के दौड़ते हैं। यह काम तो मैं खूब कर सकता था। दौड़ते दौड़ते जब हम लोग बड़ी सड़क पर पहुंचे तब शाम हो गई थी। दुकानों में रोशनी हो गई थी और रास्ते पर म्यूनिसिपल के केरोसिन के लैंप लोहे के खंभों पर एक यहाँ और दूसरे वहां जल रहे थे। आंखों में जोर होने पर भी ऐसा नहीं कि एक के पास खड़े होने पर दूसरा दिखाई न पड़ता। अतताइयों की अब कोई आशंका नहीं थी। इंद्र अत्यंत स्वाभाविक सहज स्वर में बात कर रहा था। मेरा गला तो सूख रहा था, परंतु आश्चर्य कि इंद्र रत्ती भर भी नहीं हाँफा था, मानो कुछ हुआ ही न हो, न मारा हो, न मार खाई हो, न ही दौड़ा हो, जैसे उसे कुछ हुआ ही न हो। ऐसे भाव से उसने पूछा, तेरा नाम क्या है रे? श्रीकांत। श्रीकांत, अच्छा, कहकर उसने अपनी जेब से मुट्ठी भर सूखी पत्ती बाहर निकाली। उसमें से कुछ तो उसने खा ली और कुछ मेरे हाथ पर देकर कहा, आज खूब ठोका सालों को, ले खा। यह क्या है? बूटी। मैंने अत्यंत विस्मित होकर कहा, भांग? यह तो मैं नहीं खाता। उसने मुझसे भी अधिक विस्मित होकर कहा, खाता नहीं? कहाँ का गधा है रे? खूब नशा होगा, खा, चबा कर लील जा। नशे की चीज का मजा उस समय मुझे ज्ञात नहीं था, इसलिए सिर हिलाकर मैंने उसे वापस कर दिया। वह उसे भी चबाकर निगल गया। अच्छा तो फिर सिगरेट पी। यह कहकर उसने जेब से दो सिगरेट और दिया सलाई बाहर निकाली। एक तो उसने मेरे हाथ में दे दी, दूसरी अपने हाथ में रखी। इसके बाद वह अपनी दोनों हथेलियों को एक विचित्र प्रकार से जुटाकर उस सिगरेट को चिलम बनाकर जोर से खींचने लगा। बाप रे, कैसे जोर से दम खींचा कि एक ही दम में सिगरेट की आग सिरे से चलकर नीचे उतर आई। लोग चारों तरफ खड़े थे। मैं बहुत ही डर गया। मैंने डरते हुए पूछा, पीते हुए यदि कोई देख ले तो? देख ले तो क्या, सभी जानते हैं। यह कहकर स्वच्छंदता से सिगरेट पीता हुआ वह चौराहे पर मुड़ा और मेरे मन पर एक गहरी छाप लगाकर एक ओर चल दिया। आज उस दिन की बहुत सी बातें याद आती हैं।
सिर्फ इतना ही याद नहीं आता कि उस अद्भुत बालक के प्रति उस दिन मुझे प्रेम उत्पन्न हुआ था अथवा यूं खुले आम भांग और तंबाकू पीने के कारण मन ही मन घृणा। इस घटना के बाद करीब एक महीना बीत गया। एक दिन रात्रि जितनी उष्ण थी उतनी ही अंधेरी। कहीं वृक्ष का एक पत्ता भी न हिलता था। सब छत पर सोए हुए थे। बारह बज चुके थे, परंतु किसी की भी आंखों में नींद का नाम न था। एकाएक बांसुरी का एक बहुत मधुर स्वर कानों में आने लगा। साधारण राम प्रसादी सुर था, कितने ही दफे तो सुन चुका था, किंतु बांसुरी इस प्रकार मुग्ध कर सकती है यह मैं न जानता था। हमारे मकान के दक्षिण पूर्व के कोने में एक बड़ा भारी आम और कटहल का बाग था। कई हिस्सेदारों की संपत्ति होने के कारण उसकी कोई खोज खबर नहीं लेता था, इसलिए पूरा बाग निबिड़ जंगल के रूप में परिणित हो गया था। गाय बैलों के आने जाने से उस बाग के बीच में एक पतली सी पगडंडी बन गई थी। ऐसा मालूम हुआ मानो उसी वन पथ से बांसुरी का सुर क्रमशः निकटवर्ती होता हुआ आ रहा है। बुआ उठकर बैठ गई और अपने बड़े लड़के को उद्देश्य कर बोली, हारे नवीन, क्या बांसुरी राय परिवार का इंद्र ही बजा रहा है ना? तब मैंने समझा कि इस बंसीधारी को ये सभी चीन्हते हैं। बड़े भैया ने कहा, उस हतभागे को छोड़कर कौन दूसरा है जो बजाएगा और उस जंगल में ऐसा कौन है जो ढुकेगा? क्या बोलता है रे, क्या वह गुसाई के बगीचे से आ रहा है? बड़े भैया बोले, हाँ। ऐसे भयंकर अंधकार में उस अदूरवर्ती गहरे जंगल का ख्याल करके बुआ मन ही मन सिहर उठी और डर भरे कंठ से प्रश्न कर उठी, अच्छा उसकी माँ उसे नहीं रोकती? गुसाई के बाग में तो न जाने कितने लोग सांप काटने से मर गए, इस जंगल में इतनी रात को वह लड़का आया ही क्यों? बड़े भैया कुछ हंसकर बोले, इसीलिए कि उस मोहल्ले से इस मोहल्ले तक आने का वही सीधा रास्ता है। जिसे भय नहीं है, प्राणों की परवाह नहीं है, वह क्यों बड़े रास्ते से चक्कर काट कर आएगा माँ? उसे तो जल्दी आने से मतलब है, फिर चाहे उस रास्ते में नदी नाले हो, चाहे सांप बिच्छू या बाघ भालू ही क्यों ना हो। धन्य है रे लड़के, यह कहकर बुआ एक निश्वास डालकर चुप हो रही। वंशी की ध्वनि क्रमशः सुस्पष्ट होती गई और फिर धीरे धीरे अस्पष्ट होती हुई दूर जाकर विलीन हो गई। यही था वह इंद्रनाथ। उस दिन तो मैं यह सोचता रहा कि क्या ही अच्छा होता यदि इतना अधिक बल मुझ में होता और मैं भी इसी तरह मारपीट कर सकता। रात्रि को जब तक सो न गया तब तक यही कामना करता रहा कि यदि किसी तरह ऐसी वंशी मैं भी बजा सकता, परंतु उससे सद्भाव किस तरह पैदा करूं? वह तो मुझसे बहुत ऊंचे पर है। उस समय वह स्कूल में भी न पढ़ता था। सुना था हेडमास्टर साहब ने अन्याय करके उसके सिर पर ज्यों ही गधे की टोपी लगाने का आयोजन किया, त्यों ही वह मर्माहत हो अकस्मात हेडमास्टर साहब की पीठ पर एक धौल जमाकर घृणा भाव से स्कूल की रेलिंग फांदता हुआ घर आ गया और फिर कभी गया ही नहीं। बहुत दिनों बाद उसी के मुंह से सुना था कि वह कुछ ऐसा अपराध न था।
हिंदुस्तानी पंडित जी को क्लास के समय में ही नींद आने लगती थी। सो एक बार जब वे नींद ले रहे थे तब उनकी गांठ बंधी चोटी को उसने कैंची से काट कर जरा छोटा भर कर दिया था और उनसे उन्हें कुछ विशेष हानि भी न हुई थी, क्योंकि पंडित जी जब घर पहुँचे तब अपनी चोटी अपनी अचकन के जेब में ही पड़ी हुई पाए। वह कहीं खो नहीं गई थी। फिर भी पंडित जी का गुस्सा न जाने क्यों शांत न हुआ और क्यों वे हेडमास्टर साहब के पास नालिश करने गए, यह बात आज तक इंद्रनाथ को नहीं समझ में आई। परंतु फिर भी यह बात वह ठीक से समझ गया था कि स्कूल से रेलिंग फांद कर घर आने का रास्ता तैयार हो जाने पर फिर फाटक में से वापस लौट जाने का रास्ता प्रायः खुला नहीं रह जाता, और फाटक का रास्ता खुला रहा या नहीं रहा यह देखने की उत्सुकता भी उसमें बिल्कुल नहीं हुई। यहाँ तक कि सिर पर दस बीस अभिभावकों के होने पर भी उनमें से कोई भी उसका मुंह फिर किसी भी तरह से विद्यालय की तरफ नहीं फेर सका। इंद्र ने कलम फेंककर नाव का डांड हाथ में ले लिया। तब से वह सारे दिन गंगा में नाव के ऊपर रहने लगा। उसके अपनी एक छोटी सी डोंगी थी, चाहे आंधी हो, पानी हो, चाहे दिन हो, रात हो, वह अकेला उसी पर बना रहता। कभी कभी तो एकाएक ऐसा होता कि वह पश्चिम की गंगा के एक तरफा बहाव में अपनी डोंगी को छोड़ देता, डांड पकड़े चुपचाप बैठा रहता और दस दस पंद्रह पंद्रह दिन तक फिर उसका कुछ भी पता न लगता था। एक दिन इसी प्रकार जब वह बिना किसी उद्देश्य के अपनी डोंगी बहाए जा रहा था, तब उसके साथ मिलन की गांठ को सुदृढ़ करने का मुझे एक मौका मिला। उस समय मेरी एकमात्र कामना यही थी कि उससे किसी न किसी प्रकार मित्रता का संबंध दृढ़ किया जाए, और यही बताने के लिए मैंने इतना कहा है। किंतु जो लोग मुझे जानते हैं वे तो कहेंगे कि यह तो तुम्हें नहीं सोहता भैया, तुम ठहरे गरीब के लड़के और फिर पढ़ना लिखना सीखने के लिए अपना गांव छोड़कर पराए घर आकर रह रहे हो, फिर तुम उससे मिलने ही क्यों गए और उससे मिलने को इतने व्याकुल ही क्यों हुए? यदि ऐसा ना हुआ होता तो आज तुम ठहरो ठहरो, अधिक कहने की जरूरत नहीं। यह बात हजारों लोगों ने लाखों ही बार मुझसे कही है। स्वयं खुद मैंने ही यह प्रश्न अपने आप से करोड़ों बार पूछा है, परंतु सब व्यर्थ। वह कौन था, इसका जवाब तुम में से कोई नहीं दे सकता। और फिर यदि ऐसा ना हुआ होता तो मैं क्या हो जाता, इस प्रश्न का समाधान भी तुम में से कोई नहीं दे सकता। जो सब कुछ जानते हैं केवल वे ही, मतलब भगवान ही बता सकते हैं कि क्यों इतने आदमियों को छोड़कर एकमात्र उसी हतभागे के प्रति मेरा सारा हृदय आकृष्ट हुआ और क्यों उस मंद से मिलने के लिए मेरे शरीर का प्रत्येक कण उन्मुख हो उठा। वह दिन मुझे खूब याद है। सारे दिन लगातार गिरते रहने पर भी मेघ बंद न हुआ था। सावन का आकाश घने बादलों से घिरा हुआ था। शाम होते न होते चारों ओर अंधेरा छा गया।
जल्दी जल्दी खाकर हम कई भाई रोज की तरह बाहर बैठक खाने में बिछे हुए बिस्तर पर रेड़ी के तेल का दीपक जलाकर पुस्तक खोलकर बैठ गए थे। बाहर के बारामदे में एक तरफ़ फूफा जी कैनवास की खाट पर लेटे हुए अपनी सांध्य तंद्रा का उपभोग कर रहे थे और दूसरी ओर बूढ़े रामकमल भट्टाचार्य अफीम खाकर अंधकार में आँख मीचे हुए हुक्का गुड़गुड़ा रहे थे। ड्योढ़ी पर हिंदुस्तानी दरबान का तुलसीदास स्वर पड़ रहा था और भीतर हम तीनों भाई मंझले भाई की कड़ी देखरेख में चुपचाप विद्याभ्यास कर रहे थे। छोटे भैया जीतन और मैं तीसरी और चौथी कक्षा में पढ़ते थे और गंभीर स्वभाव वाले मंझले भैया दो दफ़े एंट्रेंस फेल होकर तीसरी दफ़े की तैयारी कर रहे थे। उनके प्रचंड शासन में किसी को एक मिनट भी नष्ट करने का साहस न होता था। हम लोगों के पढ़ने का समय था साढ़े सात से नौ बजे तक। उस समय बातचीत करके हम उनकी पास होने वाली पढ़ाई में विघ्न न डाल सकते थे और इसके लिए वे रोज कैंची से काट काट कर कागज़ के बीस पच्चीस टुकड़े रख छोड़ते। उनमें से किसी पर लिखा होता, बाहर जाना है, किसी में थूकना है, किसी में नाक साफ करना है, किसी में पानी पीना है आदि। जीतन भैया ने नाक साफ करने का एक टिकट मंझले भैया के सामने पेश किया। मंझले भैया ने उस पर अपने हाथ से लिख दिया, आठ बजकर तैंतीस मिनट से लेकर आठ बजकर तैंतीस मिनट तीस सेकंड तक, अर्थात इतने समय के लिए ही नाक साफ करने जा सकते हैं। छुट्टी पाकर जीतन भैया टिकट हाथ में लेकर गए ही थे कि छोटे भैया ने थूक जाने का टिकट पेश कर दिया। मंझले भैया ने उस पर नहीं लिख दिया। इस पर दो मिनट तक छोटे भैया मुंह फुलाए बैठे रहे और उसके बाद उन्होंने पानी पीने की अर्जी दाखिल की। इस बार वह मंजूर हो गई। मंझले भैया ने इसके लिए हाँ लिख दिया। उसके बाद पर्ची पर आठ बजकर इकतालीस मिनट से लेकर आठ बजकर सैंतालीस मिनट तक का समय दिया। परवाना लेकर छोटे भैया हंसते हुए ज्यों ही बाहर गए त्यों ही जीतन भैया ने लौटकर हाथ का टिकट वापस दे दिया। मंझले भैया ने घड़ी देखकर और समय मिलाकर एक रजिस्टर बाहर निकाला और उसमें वह टिकट गोंद से चिपका दिया। यह सब सामान उनकी हाथ की पहुंच के भीतर ही रखा रहता था। सप्ताह सप्ताह होने पर इन सब टिकटों को सामने रखकर कैफियत तलब की जाती कि क्यों अमुक दिन तुमने इजाज़त से अधिक समय लगा दिया। इस प्रकार मंझले भैया की अत्यंत सतर्कता और श्रृंखलाबद्धता से हमारा और उनका खुद का किसी का भी जरा सा भी समय नष्ट न होने पाता। इस तरह प्रतिदिन डेढ़ घंटा खूब पढ़ लेने के उपरांत जब हम लोग रात को नौ बजे घर में सोने आते थे, तब निश्चय ही माता सरस्वती स्वयं हमें घर की चौखट तक पहुंचा जाती थी और दूसरे दिन स्कूल की कक्षा में जो सब सम्मान सौभाग्य प्राप्त कर हम घर लौटते, वह तो आप समझ ही गए होंगे। परंतु मंझले भैया का दुर्भाग्य कि उनके बेवकूफ़ परीक्षक उन्हें कभी चिन्ह न सके।
वे निज की तथा पराई शिक्षा दीक्षा के प्रति इतना प्रबल अनुराग तथा समय के मूल्य के संबंध में अपने उत्तरदायित्व पर इतना सूक्ष्म ख्याल रखते थे, फिर भी वे उन्हें बार बार फेल ही करते गए। इसे ही कहते हैं दृष्टि का अंधा और न्याय विचार। खैर जाने दो, उसके लिए दुखी होने से अब क्या लाभ। उस रात्रि को भी घर के बाहर वही घना अंधकार, बारामदे में तंद्राभिभूत वे दोनों बूढ़े और भीतर दीपक के मंद प्रकाश के सम्मुख गंभीर अध्ययन में लगे हुए हम चार प्राणी थे। छोटे भैया के लौट आते ही प्यास के मारे मेरी छाती एक बारगी फटने लगी, इसीलिए टिकट पेश करके मैं हुक्म की राह देखने लगा। मंझले भैया उसी टिकटों वाले रजिस्टर के ऊपर झुककर परीक्षा करने लगे कि मेरा पानी पीने के लिए जाना नियम संगत है या नहीं, अर्थात कल परसों किस परिमाण में मैंने पानी पिया। अकस्मात मेरे पीछे से एक हुम शब्द और साथ ही साथ छोटे भैया और जीतन भैया का आर्तकंठ से निकला हुआ अरे बाप रे मार डाला रे का गगन भेदी चित्कार सुन पड़ा। उन्हें किसने मार डाला? सिर घुमाकर यह देखने के पहले ही मंझले भैया ने सिर उठाकर विकट शब्द किया और बिजली की तेजी से मेरे सामने पैर फैला दिए और दवात उलट गया। तब उधर अंधकार में दक्ष यज्ञ मच गया। मंझले भैया को थी मिर्गी की बीमारी, इसलिए वह ओ ओ करके दवात उल्टाकर जो चित गिरे फिर उठ न सके। ठेल ठाल करके मैं बाहर निकला तो देखा कि फूफा जी अपने दोनों लड़कों को बगल में दबाए हुए उनसे भी अधिक तीव्र स्वर में चिल्लाकर छप्पड़ फाड़े डाल रहे हैं। ऐसा लगता था मानो उन तीनों बाप बेटों में इस बात की होड़ लगी हुई है कि कौन कितना गला फाड़ सकता है। इसी अवसर पर एक चोर जी छोड़कर भागा जा रहा था और ड्योढ़ी के सिपाहियों ने उसे पकड़ लिया। फूफा जी प्रचंड चित्कार करके हुक्म दे रहे थे, और मारो साले को, मार डालो इत्यादि। दम भर में रोशनी हो गई। नौकरों चाकरों और पास पड़ोसियों से आंगन खचाखच भर गया। दरबानों ने चोर को मारते मारते अधमरा कर दिया और प्रकाश के सम्मुख खींच कर लाकर धक्का देकर गिरा दिया। पर चोर का मुंह देखकर घर भर के लोगों का मुंह सूख गया। अरे ये तो भट्टाचार्य महाशय हैं। तब कोई तो जल लेकर आया, कोई पंखे से हवा करने लगा और कोई उनकी आंखों और मुंह पर हाथ फेरने लगा। उधर घर के भीतर मंझले भैया के साथ भी यही हो रहा था। पंखे की हवा और जल के छींटे खाकर रामकमल होश में आकर लगे फफक फफक कर रोने। सभी लोग पूछने लगे, आप इस तरह भागे क्यों जा रहे थे? भट्टाचार्य महाशय रोते रोते बोले, बाबा बाघ नहीं, वह तगड़ा भालू था, छलांग मारकर बैठक खाने से बाहर आ गया। छोटे भैया और जीतन भैया बारंबार कहने लगे, भालू नहीं बाबा, एक भेड़िया था, पूंछ समेटे पायंदाज के ऊपर बैठा गुर्रा रहा था। मंझले भैया होश में आते ही अधमीची आंखों से दीर्घ निश्वास छोड़ते हुए संक्षेप में बोले, द रॉयल बंगाल टाइगर। परंतु वह है कहाँ? चाहे मंझले भैया का द रॉयल बंगाल हो, चाहे राम कमल का तगड़ा भालू हो, परंतु वह यहाँ आया ही किस तरह और कहाँ ही चला गया? जब इतने लोगों ने उसे देखा, तब कुछ न कुछ तो अवश्य ही होगा। तब किसी ने विश्वास किया, किसी ने नहीं किया, किंतु सभी भयचकित नेत्रों से लालटेन लेकर चारों तरफ़ खोजने लगे। अकस्मात पहलवान किशोर सिंह वह बैठा है कहकर छलांग मारकर बरामदे में ऊपर चढ़ गया। उसके बाद वहाँ भी ठेला ठेली मच गई। उतने में सब लोग बरामदे पर एक साथ चढ़ना चाहते थे। किसी से भी क्षण भर की भी देरी सही न जाती थी। आँगन के एक तरफ़ अनार का एक दरख्त था। मालूम पड़ा कि उसी की घनी डालियों में एक बड़ा जानवर बैठा है। वह बाघ के समान ही मालूम होता था। पलक मारते न मारते सारा बारामदा खाली हो गया और बैठक खाना खचाखच भर गया। बारामदे में एक भी आदमी न रहा। घर की उस भीड़ में से फूफा जी का उत्तेजित स्वर सुनाई पड़ने लगा, बर्ची लाओ, बंदूक लाओ। हमारे मकान के पास के मकान में गगन बाबू के पास एक मुंगेरी बंदूक थी। उनका लक्ष्य उसी अस्त्र पर था। लाओ तो ठीक, किंतु लाए कौन? अनार का झाड़ था दरवाजे के निकट ही, और फिर उस पर बैठा था भेड़िया। हिंदुस्तानी सिट पिटाए तक नहीं, और जो लोग तमाशा देखने आए थे वे भी सन का खींच कर रह गए। ऐसी विपत्ति के समय न जाने कहाँ से इंद्र आकर उपस्थित हो गया। शायद वह सामने के रास्ते से कहीं जा रहा था और शोरगुल सुनकर अंदर घुस आया था। पल भर में सौ कंठ एक साथ चित्कार उठे, ओरे भाग है रे भाग, भाग जा लड़के भाग जा। पहले तो वह हड़बड़ाकर भीतर दौड़ आया, किंतु पल भर बाद ही सब हाल सुनकर निर्भय हो आँगन में उतरकर लालटेन लेकर देखने लगा। दुमंजिले की खिड़कियों में से औरतें सांस रोककर इस साहसी लड़के की ओर देख देख कर दुर्गा नाम जपने लगी। नीचे भीड़ में खड़े हुए हिंदुस्तानी सिपाही उसे हिम्मत बंधाने लगे और आभास देने लगे कि एकाध हथियार मिलने पर वे भी वहाँ आने को तैयार हैं। अच्छी तरह देखकर इंद्र ने कहा, द्वारिका बाबू, यह तो बाघ नहीं मालूम होता। उसके बाद समाप्त होते न होते वह रॉयल बंगाल टाइगर दोनों हाथ जोड़कर मनुष्य के ही स्वर में रो पड़ा और बोला, नहीं बाबूजी नहीं, मैं बाघ भालू नहीं हूँ, श्रीनाथ बहुरूपिया हूँ। इंद्र ठठाकर हंस पड़ा। भट्टाचार्य महाशय खड़ाऊ हाथ में लिए सबसे आगे दौड़ पड़े। हरामजादे, तुझे डराने के लिए और कोई जगह नहीं मिली? फूफा जी ने महाक्रोध से हुक्म दिया, साले को कान पकड़कर खींच कर लाओ। किशोरी सिंह ने उसे सबसे पहले देखा था, इसलिए उसका दावा सबसे प्रबल था। वह गया और उसके कान पकड़कर घसीटता हुआ लेकर आया।
भट्टाचार्य महाशय उसकी पीठ पर ज़ोर ज़ोर से खड़ाऊ मारने लगे और गुस्से में मारे दनादन हिंदी बोलने लगे। इसी हरामजादे बज्जात के कारण मेरी हड्डी पसली चूर हो गई। साले पचैयों ने घूसे मार मार कर कचूमर निकाल दिया। श्रीनाथ का मकान बारासत में था। वह हर साल इसी समय एक बार रोज़गार करने आता था। कल भी वह इस घर में नारद बनकर गाना सुनाकर गया था। वह कभी भट्टाचार्य महाशय के और कभी फूफा जी के पैर पड़कर पर रोने लगा। लड़कों ने इतना अधिक भयभीत होकर दवात लुढ़का कर ऐसा भीषण कांड मचा दिया कि मैं स्वयं भी डर के मारे उस वृक्ष की आड़ में जाकर छिप गया। सोचता था कि कुछ शांति होने पर बाहर आकर अपना स्वांग दिखाकर जाऊँगा, किंतु मामला उत्तरोत्तर ऐसा होता गया कि मेरी फिर हिम्मत ही नहीं हुई। श्रीनाथ आरज़ू मिन्नत करने लगा, किंतु फूफा जी का क्रोध कम नहीं हुआ। बुआ जी स्वयं ऊपर से बोली, तुम्हारे भाग्य भले थे जो सचमुच का बाघ भालू नहीं निकला, नहीं तो जैसे तुम बहादुर वैसे तुम्हारे दरबान। छोड़ दो बेचारे को और दूर कर दो ड्योढ़ी के इन पचैये दरबानों को। एक जरा से लड़के में जो साहस है उतना घर भर के सब आदमियों में मिलकर नहीं है। फूफा जी ने कोई बात ही न सुनी, वरन उन्होंने बुआ जी के इस अभियोग पर आँखें घुमाकर ऐसा भाव धारण किया मानो इच्छा करते ही वे इन सब बातों का काफी और माकूल जवाब दे सकते हैं। परंतु चूँकि औरत की बातों का उत्तर देने की कोशिश करना भी पुरुष जाति के लिए अपमानजनक है, इसीलिए और भी गर्म होकर हुक्म दिया, इसकी पूंछ काट डालो। तब उसकी रंगीन कपड़े से लिपटी हुई घास की बनी लंबी पूंछ काट डाली गई और उसे भगा दिया गया। बुआ जी ऊपर से गुस्से से बोली, पूंछ तो संभाल कर रख छोड़ो, किसी समय काम आएगी। इंद्र ने मेरी ओर देखकर कहा, मालूम पड़ता है तुम इसी मकान में रहते हो श्रीकांत। मैंने कहा, हाँ, तुम इतनी रात को कहाँ जाते थे? इंद्र हंसकर बोला, रात कहाँ है रे, अभी तो संध्या हुई है। मैं जाता हूँ अपनी डोंगी पर मछली पकड़ने, चलता है? मैंने डर कर पूछा, इतने अंधकार में डोंगी पर चढ़ोगे? वह फिर हंसा और बोला, डर क्या है रे, इसी में तो मजा है। अंधेरा हुए बगैर मछलियां पकड़ी जा सकती हैं। तैरना जानता है? खूब जानता हूँ। तो फिर चल भाई। यह कहकर उसने मेरा हाथ पकड़ लिया। कहा, मैं अकेला इतने बहाव में उस तरफ को नाव नहीं ले जा सकता। ऐसे ही किसी की खोज में था जो डरे नहीं। मैंने फिर कुछ ना कहा। उसका हाथ पकड़े हुए चुपचाप रास्ते पर आ पहुंचा। पहले तो मानो मुझे अपने आप पर विश्वास ही न हुआ कि सचमुच ही उस रात्रि को मैं नाव चलाने जा रहा हूँ, क्योंकि जिस आह्वान के आकर्षण से उस स्तब्ध निबिड़ निशा में घर के समस्त शासन पाश को तुच्छ समझकर अकेला बाहर चला आया था, वो कितना बड़ा आकर्षण था, यह उस समय विचार कर देख सकना मेरे लिए साध्य ही नहीं था।
अधिक समय बीतने के पूर्व ही गोसाई बाग के उस भयंकर वन पथ के सामने आ उपस्थित हुआ और इंद्र का अनुसरण करता हुआ स्वप्नान्विष्ट पुरुष की भांति उसे पार कर गंगा के किनारे जा पहुँचा। कंकर पत्थरों का बड़ा किनारा है। सिर के ऊपर एक बहुत प्राचीन बरगद का वृक्ष मूर्तिमान अंधकार के समान चुपचाप खड़ा है और उसी के करीब तीस हाथ नीचे सूची भेद अंधकार के तले में पूरी बरसात का गंभीर जल स्रोत चट्टानों से टकराकर भंवरों की रचना करता हुआ उद्यम वेग से दौड़ा जा रहा है। देखा कि उसी स्थान पर इंद्र की छोटी सी नाव बंधी हुई है। ऊपर से देखने पर ऐसा मालूम हुआ, मानो उस खूब तेज जलधारा के मुख पर केले के फूल का सा छोटा सा चिलका लगातार टकरा टकरा कर मर रहा है। मैं स्वयं भी बिल्कुल डरपोक नहीं था, किंतु जब इंद्र ने ऊपर से नीचे तक लटकती हुई रस्सी को दिखलाकर कहा, डोंगी की इस रस्सी को पकड़कर चुपचाप नीचे उतर जा, सावधानी से उतरना, फिसल गया तो फिर खोजने से भी तेरा पता न लगेगा। तब दरअसल मेरी छाती धड़क उठी। जान पड़ा कि यह असंभव है, फिर भी मेरे लिए तो रस्सी का सहारा है, किंतु तुम क्या करोगे? उसने कहा, तेरे नीचे जाते ही मैं रस्सी खोल दूँगा और फिर नीचे उतरूँगा। डर की बात नहीं है, मेरे नीचे उतरने के लिए बहुत सी घास की जड़ें झूल रही हैं। और कुछ न कहकर मैं रस्सी के सहारे बड़ी सावधानी से बमुश्किल नीचे उतरकर नाव पर बैठ गया। इसके बाद उसने रस्सी खोल दी और वह झूल गया। वह किस चीज़ के सहारे नीचे उतरने लगा, सो मैं आज भी नहीं जानता हूँ। डर के मारे मेरी छाती इतने ज़ोर से धड़कने लगी कि उसकी ओर मैं देख भी न सका। दो तीन मिनट तक विपुल जलधारा के उन्मत्त गर्जन के सिवाय कहीं से कोई भी शब्द सुनाई नहीं दिया। एकाएक एक हल्की सी हँसी के शब्द सुनकर चौंक कर मुँह फेरा तो देखता हूँ कि इंद्र ने दोनों हाथों से डोंगी को ज़ोर से धक्का देकर ठेल दिया है और आप कूदकर उसमें चढ़ बैठा है। क्षुद्र तरी एक चक्कर सा खाकर नक्षत्र वेग से बहने लगी। कुछ ही देर में सामने और पीछे सब कुछ सघन अंधकार से लिप पुत कर एकाकार हो गया। रह गई दाहिनी और बाईं ओर दोनों सीमाओं तक फैली हुई विपुल उन्मत्त जल की धारा और उसके ऊपर खूब तेज़ी से चलने वाली वह छोटी सी नाव और उस पर किशोर वय के दो बालक। यद्यपि प्रकृति देवी के अपरिमेय गंभीर रूप को समझने की उम्र वह नहीं थी, किंतु उसे मैं आज भी नहीं भूल सका हूँ।
वायुहीन, निष्कंप, निस्तब्ध, निस्संक, निशीथनी की मानो वह एक विराट काली मूर्ति थी। उसके निबिड़ काले बालों से आकाश और पृथ्वी ढक गई थी और उस सूची भेद अंधकार को विदीर्ण करके कराल दाढ़ों की रेखा के समान उस दिगंत विस्तृत तीव्र जलधारा से मानो एक तरह की अद्भुत निश्चल धुति, निष्ठुर दबी हुई हँसी के समान बिखर रही थी। आसपास और सामने कहीं तो जल की उन्मत्त धारा तल देश में जाकर तथा ऊपर को उठकर फट पड़ती थी। कहीं परस्पर के प्रतिकूल गति संघातों से आवर्तों की रचना करती हुई चक्कर खाती थी और कहीं अप्रतिहित जल प्रवाह पागल की तरह दौड़े जा रहा था। हमारी डोंगी एक कोने से दूसरे कोने की ओर जा रही है, बस मुझे इतना ही मालूम हो रहा था। किंतु उस पार के उस दुर्भेद अंधकार में किस जगह लक्ष्य करके इंद्र हाल को पकड़े चुपचाप बैठा है, यह मैं कुछ न जानता था। इस उम्र में वह कितना पक्का माझी बन गया है, इसकी मुझे उस समय कल्पना भी न थी। एकाएक वह बोला, क्यों रे श्रीकांत, डर लगता है? मैं बोला, नहीं। इंद्र खुश होकर बोला, यही तो चाहिए, जब तैरना आता है तब डर किस बात का। प्रत्युत्तर में मैंने एक छोटे से निश्वास को दबा दिया, कहीं वह सुन न ले। किंतु ऐसी गहरी अंधेरी रात में, ऐसी जल राशि और ऐसे दुर्जय प्रवाह में तैरना जानने और न जानने में क्या अंतर, सो मेरी समझ में न आ सका। उसने और भी कोई बात नहीं कही। बहुत देर तक इसी तरह चलते रहने के बाद कहीं से कुछ आवाज़ सी आई, जो कि अस्फुट और क्षीण थी। किंतु नौका जैसे जैसे अग्रसर होने लगी, वैसे ही वैसे वह आवाज़ भी स्पष्ट और प्रबल होने लगी, मानो लोगों का दूर से आता हुआ क्रुद्ध आह्वान हो रहा हो, मानो कितने ही बाधा विघ्नों को लांघ कर हटाकर वह आह्वान हमारे कानों तक पहुंच रहा हो। वह आह्वान थका हुआ सा था, फिर भी उसमें विराम न था, न ही विच्छेद। मानो उनका क्रोध कम न होता था, बढ़ता ही जाता था, न ही थमना चाहता था। बीच बीच में एकाध दफा भप भप शब्द भी होता। मैंने पूछा, इंद्र, यह काहे की आवाज़ सुनाई पड़ती है? उसने नौका का मुंह कुछ सीधा करके कहा, जल के प्रवाह से उस पार के कगारे टूट टूट कर गिर रहे हैं, यह उसी का शब्द है। मैंने पूछा, कितने बड़े कगारे हैं और कैसा प्रवाह है? बड़ा भयानक प्रवाह है। ओह, तभी तो कल पानी बरस गया, आज उसके तले से न जाया जाएगा। कहीं एक भी कगार गिर पड़ा तो नाव के साथ हम दोनों पिस जाएंगे। अच्छा, तू डांड तो चला सकता है ना? चला सकता हूँ। तो चला। मैंने डांड चलाना शुरू कर दिया। इंद्र ने कहा, वही वही जो बाईं ओर काला काला दिख पड़ता है, वह चढ़ा है।
उसके बीच में से एक नहर सी गई है, उसी में से होकर निकल जाना होगा, परंतु बहुत आहिस्ते। अगर कहीं घीवरों को जरा भी पता लग गया तो फिर लौटना न हो सकेगा। वे लग्गी की मार से सिर फोड़कर इसी कीचड़ में गाड़ देंगे। यह क्या? मैंने डरते हुए कहा। तो फिर उस नहर में होकर मत चलो ना। इंद्र ने शायद कुछ हंसकर कहा, और कोई रास्ता नहीं है, उसके भीतर से ही होकर जाना होगा। द्वीप के बाईं ओर की रेहम को ठेल कर तो जहाज़ भी नहीं जा सकता, फिर हम कैसे जाएँगे? लौटती में वापस आ सकते हैं, किंतु जा नहीं सकते। तो फिर मछलियों को चुराने की ज़रूरत नहीं है भैया, कहकर मैंने डांड ऊपर उठा लिया। पलक मारते ही नाव चक्कर खाकर लौट चली। इंद्र खींच उठा। उसने आहिस्ते से झिड़कते हुए कहा, तो फिर आया ही क्यों? चल तुझे वापस पहुंचाऊं, कायर कहीं का। उस समय मैंने चौदह पूरे करके पंद्रहवें में पैर रखा था। मैं और कायर? झट से डांड को पानी में फेंक कर प्राण प्रण में खेने लगा। इंद्र खुश होकर बोला, यही तो चाहिए, किंतु भाई धीरे धीरे चलाओ, साले बहुत पाजी हैं। मैं झाऊ के वन के पास से मकई के खेतों के भीतर से होकर इस तरह बचा कर ले चलूँगा कि सालों को जरा भी पता न चलेगा। फिर कुछ हंस कर बोला, और यदि सालों को पता लग भी गया तो क्या? पकड़ लेना क्या इतना सहज है? देख श्रीकांत, कुछ भी डर नहीं। यह ठीक है कि उन सालों की चार नावें हैं, किंतु यदि देखो कि घिरे गए हैं और भाग जाने की कोई जुगत नहीं, तो चट से कूदकर डुबकी लगा जाना और जितनी दूर तक हो सके उतनी दूर तक निकल जाना, बस काम बन जाएगा। इस अंधकार में देख सकने का तो कोई उपाय है नहीं। इसके बाद मजे से सतुया के टीले पर चढ़कर भोर के समय तैर कर इस पार आ जाएँगे और गंगा के किनारे किनारे घर पहुँच जाएँगे। फिर क्या कर लेंगे ये साले हमारा? यह नाम मैंने सुना था। कहा, सतुया का टीला तो घोर नाले के सामने है, वो तो बहुत दूर है। इंद्र ने उपेक्षा भाव से कहा, कहाँ बहुत दूर है? छह सात कोस भी तो न होगा। तैरते तैरते यदि हाथ भर आवे तो चित्त होकर सुस्ता लेना। इसके सिवाय मुर्दे जलाने के काम आए हुए बहुत से बड़े बड़े लक्कड़ भी तो बहते मिल जाएँगे। आत्मरक्षा का जो सरल रास्ता था सो उसने दिखा दिया। उसमें प्रतिवाद करने की कोई गुंजाइश ही न थी। उस अंधेरी रात में जिसमें दिशाओं का कोई चिन्ह न नजर आता था और उस तेज जल प्रवाह में जिसमें जगह जगह भयानक आवत पड़ रहे थे, सात कोस तक तैर कर जाना और फिर भोर होने की प्रतीक्षा करते रहना, सवेरे से पहले इस तरफ के किनारे पर चढ़ने का कोई और उपाय नहीं। दस पंद्रह हाथ ऊंचा खड़ा हुआ बालू का कगारा है जो टूटकर सिर पर आ सकता है, और इसी तरफ गंगा का प्रवाह भीषण टक्करें लेता हुआ अर्धवृत्ताकार दौड़ा जा रहा है। वस्तु स्थिति का अस्पष्ट आभास पाकर ही मेरा विस्तृत वीर हृदय सिकुड़कर बिंदु जैसा रह गया। कुछ देर तक डांड चलाकर मैं बोला, किंतु हमारी नाव का क्या होगा? इंद्र बोला, उस दिन भी मैं ठीक इसी तरह भाग गया था और उसके दूसरे दिन ही आकर नाव निकाल कर ले गया। कह दिया कि घाट पर से डोंगी चोरी करके कोई और ले गया होगा, मैं नहीं लाया। तो यह सब इसकी कल्पना ही नहीं, बिल्कुल परीक्षा किया हुआ प्रत्यक्ष सत्य है। क्रमशः नौका खाड़ी के सामने जा पहुँची। देख पड़ा कि मछुओं की नावें कतार बांधकर खाड़ी के मुहाने पर खड़ी हैं और उनमें दिए भी टिमटिमा रहे हैं। दो टीलों के बीच का वह जल प्रवाह नहर की तरह मालूम होता था। घूमकर हम लोग उस नहर के दूसरे किनारे पर जाकर उपस्थित हो गए। उस जगह जल के वेग से अनेक मुहाने से बन गए थे और जंगली झाऊ के पेड़ों ने परस्पर एक दूसरे को ओट में कर रखा है। उनमें से एक के भीतर होकर कुछ दूर जाने पर ही हम नहर के भीतर जा पहुँचे। घीवरों की नावें वहाँ से दूर खाड़ी पर खड़ी हुई काली काली झाड़ियों की तरह दिखाई पड़ती थी। और भी कुछ दूर जाने पर हम उद्दिष्ट स्थान पर पहुँच गए। घेवर देवताओं ने नहर का सिंह द्वार सुरक्षित है यह समझकर इस स्थान पर पहरा नहीं रखा था। इसे माया जाल कहते हैं। नहर में जब पानी रहता है, तब इस किनारे से लेकर उस किनारे तक ऊँचे ऊँचे लट मजबूती से गाड़ दिए जाते हैं और उनके बाहरी ओर जाल टांग दिया जाता है। बाद में वर्षा के समय जब जल के प्रवाह में बड़े बड़े रोहू, कतला आदि मच्छ बह आते हैं, तब इन लट्ठों से बाधा पाकर वे कूदकर इस बाजू आ जाना चाहते हैं और डोरी के जाल में फंस जाते हैं। दस, पंद्रह, बीस सेर के पाँच, छह रोहू, कतला मच्छ दम भर में पकड़कर इंद्र ने नाव में रख लिए। विराट काय मच्छराज अपनी पूछों की फटकार से हमारी उस छोटी सी नौका को चूर्ण विचूर्ण कर डालने का उपक्रम करने लगे और उनका शब्द भी कुछ कम नहीं हुआ। इतनी मछलियों का क्या होगा भाई? जरूरत है, बस और नहीं, चलो भागें। यह कहकर उसने जाल छोड़ दिया। अब डांट चलाने की जरूरत नहीं रही। मैं चुपचाप बैठा रहा। उसी प्रकार छिपे छिपे उसी रास्ते से बाहर जाना था। अनुकूल बहाव में दो तीन मिनट प्रखर गति से बहने के उपरांत एकाएक एक स्थान पर मानो जरा धक्का खाकर हमारी वह छोटी सी डोंगी पास के मकई के खेत में प्रवेश कर गई। इसके अतिरिक्त इस आकस्मिक गति परिवर्तन से मैं चकित हो गया। मैंने पूछा, क्यों? क्या हुआ? इंद्र ने एक और धक्का देकर उसे कुछ और भी अंदर ले जाते हुए कहा, चुप, सालों को मालूम हो गया है। चार नावों को खोलकर साले यहीं आ रहे हैं। वह देखो। इंद्र ठीक कह रहा था। जोर के साथ जल को काटती और छप छप शब्द करती हुई तीन नौकाएँ हमें निगल जाने के लिए कृष्णकांत दैत्यों के समान दौड़ी आ रही थी। उस तरफ तो जाला से रास्ता बंद था और इस तरफ से ये लोग आ रहे थे। भागकर छुटकारा पाने का जरा भी अवकाश नहीं था। इस मकई के खेत के बीच अपने आप को छिपाया जा सकेगा, यह भी मुझे संभव नहीं जान पड़ा। अब क्या होगा भाई?
कहते कहते अदम्य वाष्पोच्छ्वास से मेरा कंठ रुद्ध हो गया। इस अंधकार में, इस पिंजड़े के भीतर अगर ये लोग हमारा खून करके भी इस खेत में गाड़ दें तो इन्हें कौन रोकेगा? इसके पहले पाँच छह बार इंद्र चोरी की विद्या बड़ी विद्या है, इस बात को सप्रमाण सिद्ध करके निर्विघ्न निकल गया था। इतने दिन पीछा किए जाने पर भी हाथ न आया था, किंतु आज उसने मुझसे कहा, डर की कोई बात नहीं। किंतु मानो उसका गला कांप गया, किंतु वह रुका नहीं। प्राण प्रण से लग्गी ठेल कर धीरे धीरे भीतर छिपाने की चेष्टा करने लगा। समस्त टीका जलमय हो गया था। उसके ऊपर आठ आठ दस दस हाथ लंबे मकई और ज्वार के पेड़ थे और भीतर हम दोनों चोर। कहीं तो पानी छाती तक था, कहीं कमर तक और कहीं घुटनों से अधिक नहीं। ऊपर निबिड़ अंधकार और आगे पीछे दाएं बाएं निर्भेद जंगल। लग्गी कीचड़ में धंसने लगी और डोंगी अब एक हाथ भी आगे नहीं बढ़ती। पीछे से घीवरों की अस्पष्ट बातें कानों में आने लगी। इस बात में अब जरा भी संशय नहीं रहा कि कुछ संदेह करके ही वे लोग चले हैं और अब भी खोजते फिर रहे हैं। सहसा डोंगी कुछ एक तरफ झुक कर सीधी हो गई। आंख उठाकर मैंने देखा तो मैं अकेला ही रह गया हूँ, दूसरा व्यक्ति ही नहीं है। डरते हुए मैंने आवाज दी, इंद्र! पांच छह हाथ दूर वन के बीच से आवाज आई, मैं नीचे हूँ। नीचे क्यों? डोंगी खींच कर निकालनी होगी, मेरी कमर से रस्सी बंधी है। खींचकर कहाँ ले जाओगे? उस गंगा में थोड़ी ही दूर ले जाने पर बड़ी धारा मिल जाएगी। सुनकर मैं चुपचाप हो गया और क्रम क्रम से धीरे धीरे आगे बढ़ने लगा। अकस्मात कुछ दूर पर वन के बीच कनस्तर पीटने और फटे बांसों के फटाफट आवाज से मैं चौंक पड़ा। डरते हुए मैंने पूछा, वह क्या है भाई? उसने उत्तर दिया, खेतिहार लोग मचान पर बैठे हुए जंगली सुअरों को भगा रहे हैं। जंगली सुअर? कहाँ है वे? इंद्र नाव खींचते खींचते लापरवाही से बोला, मुझे क्या दिख पड़ते हैं जो बताऊं कहाँ है? होंगे यहीं कहीं। जवाब सुनकर मैं स्तब्ध हो गया। सोचा, किसका मुंह देखकर उठा था आज सुबह। सरे शाम ही तो आज घर के भीतर बाघ के हाथ पकड़ा गया। अब यदि इस जंगल में बनैले सुअरों के हाथ पकड़ा जाऊं तो इसमें विचित्र ही क्या है। फिर भी मैं तो नाव में बैठा हूं, किंतु यह आदमी छाती तक कीचड़ और जल में इस जंगल के भीतर खड़ा है। एक कदम हिलने डुलने का उपाय भी तो इसके पास नहीं है। कोई पंद्रह मिनट तक इसी तरह सोच विचार करने में निकल गए। अक्सर देखता था कि पास ही किसी न किसी ज्वार या मकई के पेड़ का अगला हिस्सा एकाएक हिलने लगता और छप छप शब्द होता। एक दफे तो मेरे हाथ के पास ही हरकत हुई। सशंक होकर मैंने इंद्र से पूछा, बड़ा सुअर न सही, कोई बच्चा कच्चा ही हो?
इंद्र ने अत्यंत सहज भाव में उत्तर दिया, सुअर नहीं है, सांप लिपटे हैं, आहट पाकर जल में कूद पड़ते हैं। सांप? कांप कर मैं नाव में सिकुड़ कर बैठ गया। अस्फुट स्वर में पूछा, कैसे सांप भाई? इंद्र ने कहा, सब किस्म के सांप हैं, टोंटा, बोंडा, कौंडियाल, काले आदि। पानी में बहते बहते आए और झाड़ों में लिपट रहे। कभी भी तो सूखी ज़मीन नहीं मिलती इन्हें, देखते नहीं हो? सो तो देखता हूँ। भय के मारे मेरे तो पैर के नख से लेकर सिर के बाल तक खड़े हो गए, परंतु उस भले मानुस ने भूरक्षेप तक न किया। अपना काम करते करते ही वह कहने लगा, किंतु ये काटते नहीं, ये खुद ही बेचारे डर के मारे मरे जा रहे हैं। दो तीन तो मेरे ही शरीर को छूते हुए भाग गए, कई एक तो खूब मोटे हैं, मालूम होता है टोंडा बोंडा होंगे। और यदि कदाचित काट भी खाएँ तो क्या, मरना तो एक दिन होगा ना भाई। इसी प्रकार वह और भी कुछ अपने मृदु स्वाभाविक कंठ से बोलता रहा। मेरे कानों तक कुछ तो पहुँचा, कुछ नहीं पहुँचा। मैं निर्वाक, निष्पंद काठ के समान जड़ होकर एक ही स्थान पर एक ही भाव से बैठा रहा। श्वास छोड़ने से मानो भय मालूम होने लगता, छप से मानो कहीं कोई मेरी नाव में न आ गिरे। और चाहे जो हो, किंतु वह क्या आदमी नहीं है? मनुष्य, देवता, पिशाच क्या है वह? किसके साथ मैं इस जंगल में घूम रहा हूँ? यदि मनुष्य है तो क्या वह नहीं जानता कि इस विश्व संसार में भय नाम की भी कोई चीज होती है? क्या उसका हृदय पत्थर से बना है? क्या वह हमारी तरह सिकुड़ता फैलता नहीं? तो फिर उस दिन खेल के मैदान में सबके भाग जाने पर भी बिल्कुल अपरिचित होते हुए भी मुझे अकेले को निर्विघ्न बाहर निकालने के लिए जो वह शत्रुओं के मध्य में घुस आया था, सो क्या था? क्या वह दया माया भी इस पत्थर में ही विनिहित थी? और आज विपत्ति का सब हाल राई राई तिल तिल जानते हुए भी चुपचाप अकुंठित चित्त से वह इस भयावह और अति भीषण मृत्यु के मुख में उतरकर खड़ा है। एक बार भी मुँह से यह नहीं कहता, श्रीकांत भाई एक बार तू नीचे उतर आ। वह तो मुझे जबरन नीचे उतार कर नौका खिंचवा सकता था। यह केवल खेल तो नहीं है। जीवन और मृत्यु के आमने सामने खड़े होकर इस उम्र में ऐसा स्वार्थ त्याग कितने आदमियों ने किया है। बिना आडंबर के कितने सहज भाव से उसने कह दिया, मरना तो एक दिन होगा भाई। कितने लोग ऐसी सच बात कह पाते हैं। यह सच है कि इस विपत्ति में वही मुझे खींच लाया, फिर भी उसके इतने बड़े स्वार्थ त्याग को मनुष्य की देह धारण करते हुए मैं किस तरह भूल जाऊँ, किस तरह भूलूं उसे, जिसके हृदय के भीतर से इतना बड़ा आयचित दान इतनी सरलता से बाहर आ गया।
उस हृदय को किसने किस चीज़ से गढ़ा होगा? उसके बाद कितने काल और कितने सुख दुखों में से होकर आज मैं इस बुढ़ापे को प्राप्त, कितने देश, कितने प्रांत, कितने नद नदी, पहाड़ पर्वत, वन जंगल घूमा फिरा हूँ। कितने ही प्रकार के मनुष्य इन दो आंखों के सामने से गुजर गए, किंतु इतना बड़ा महाप्राण व्यक्ति तो और कहीं भी देखने को न मिला। परंतु वह अब नहीं रहा। अकस्मात एक दिन वह शून्य में मिल गया। आज उसकी याद आते ही दोनों सूखी आंखें जल से भर आती हैं। केवल एक निष्फल अभिमान हृदय के तल देश को आंदोलित करके ऊपर की ओर फेन के माफिक तैर आता है। हे सृष्टिकर्ता, क्यों तूने उस अद्भुत अपार्थिव वस्तु को श्रेष्ठ करके भेजा था और इस प्रकार व्यर्थ करके क्यों उसे अपने पास वापस बुला लिया? बड़ी ही व्यथा से मेरा यह असहिष्णु मन बारंबार यही प्रश्न करता है। भगवान, तुम्हें रुपया, पैसा, धन, दौलत, विद्या, बुद्धि तो अपने अखूट भंडार से ढेर की ढेर देते हुए देखता हूँ, किंतु इतने बड़े महाप्राण व्यक्ति आज तक तुम कितने दे सके हो? खैर, जाने दो इस बात को। घोर जल कल्लोल क्रमशः पास में आता जाता है। इस बात को मैं जान रहा था, इसलिए और कोई सवाल किए बगैर मैंने समझ लिया कि इस जंगल के बीच ही वह भीषण प्रवाह प्रवाहित हो रहा है जिसको स्टीमर भी पार नहीं कर पाते। मैं खूब अनुभव कर रहा था कि पानी का वेग बढ़ रहा है और घूसर वर्ण का फेन का पुंज विस्तृत रेत राशि का भ्रम उत्पन्न कर रहा है। इंद्र नौका पर चढ़ाया और डांड को हाथ में लेकर सामने के उन्मत्त स्रोत का सामना करने को तैयार होकर बैठा और बोला, अब कोई डर नहीं, हम बड़ी गंगा में आ पहुंचे हैं। मैंने मन ही मन कहा, अब डर नहीं तो अच्छा है, किंतु डर तुम्हें काहे का, सो तो मैं समझा ही नहीं। क्षण भर बाद ही नौका एक बार मानो सिर से पैर तक कांप उठी और पलक मारने के पहले ही मैंने देखा कि वह बड़ी गंगा के स्रोत में पड़कर उल्का के वेग से दौड़ी जा रही है। उस समय छिन्न बादलों की आड़ में मालूम हुआ मानो चंद्रमा उदय हो रहा है, क्योंकि जैसे अंधकार में हम अभी तक यात्रा करते आ रहे थे वैसा अंधकार अब नहीं रहा। अब बहुत दूर तक, चाहे साफ भले ही न हो, दिखाई देने लगा था। मैंने देखा जंगली झाऊ और मकई जुआर वाला टीला दाहिनी ओर छोड़कर हमारी नाव सीधी चली जा रही है। बहुत जोर की नींद आ रही है इंद्र, अब घर लौट चलो भाई। इंद्र ने कुछ हंसकर ठीक स्त्री सुलभ स्नेहार्द कोमल स्वर में कहा, नींद आने की तो बात है भैया, पर क्या किया जाए श्रीकांत, आज तो कुछ देर होगी ही, अभी बहुत सारा काम पड़ा है। अच्छा एक काम करो ना, इसी जगह थोड़ा सा लेट जाओ। दोबारा अनुरोध की जरूरत नहीं हुई। मैं गुड़ मुड़ कर उसी स्थान पर लेट गया, परंतु नींद न आई। अधमुंदी आंखों से चुपचाप आकाश में बादलों और चांद की आंख मिचौली देखने लगा। यह डूबा, वह निकला।
फिर डूबा, हंसा और कान में आने लगी जल प्रवाह की वह सतत हुंकार। यह एक ही बात प्राय मेरे मन में आज भी आया करती है कि मैं उस दिन इस प्रकार सब कुछ भूल भाल कर बादलों और चंद्रमा के बीच कैसे डूब गया था। तन्मय होकर चाँद देखने की अवस्था तो मेरी उस समय नहीं थी, किंतु बड़े बूढ़े लोग पृथ्वी के अनेक व्यापार देख सुनकर कहा करते हैं कि अब बाहरी चाँद कुछ नहीं, बादल भी कुछ नहीं, सब माया है, मिथ्या है। दरअसल कुछ चीज है तो वह है अपना मन। वह जब जिसे जो दिखाता है, विभोर होकर वह वही देखता है। मेरी भी यही दशा थी। इतने प्रकार की भयंकर घटनाओं में से इस प्रकार सही सलामत बाहर निकल आने के उपरांत मेरा निर्जीव मन उस समय शायद ऐसी ही किसी शांत तस्वीर के भीतर विश्राम कर लेना चाहता था। इतने में घंटे दो घंटे निकल गए, जिनकी मुझे खबर ही नहीं हुई। एकाएक मुझे मालूम हुआ कि मानो चाँद बादलों के बीच एक लंबी डुबकी लगा गया हो और एकाएक दाहिनी ओर से बाईं ओर जाकर अपना मुंह बाहर निकाल रहा है। गर्दन कुछ ऊपर उठाकर देखा, नौका अब उस पार जाने की तैयारी में है। प्रश्न करने अथवा कुछ कहने का उद्यम भी शायद उस समय मुझमें शेष नहीं था, इसलिए मैं फिर उसी तरह लेट गया। फिर वही आंखें भरकर प्रवाह का तर्जन गर्जन सुनने लगा। शायद इस तरह एक घंटा और भी बीत गया। खट से रेत के टीले पर नौका टकराई। हड़बड़ाकर मैं उठकर बैठ गया। अरे, यह तो इस पार आ पहुंचे, परंतु यह कौन सी जगह है? मेरा घर कितनी दूर है? रेत के सिवाय तो और यहाँ कुछ भी नहीं दिख रहा। सवाल करने के पहले ही एक एक कहीं कुत्तों का भौंकना सुनकर मैं और भी सीधा होकर बैठ गया। निश्चय ही कहीं पास में बस्ती है। इंद्र बोला, तनिक ठहर श्रीकांत, मैं थोड़ा घूमकर अभी लौट आऊंगा। तुझे अब कुछ और डर नहीं। इस कगारे के उस पार ही घीवरों के मकान है। साहस की इतनी परीक्षाएं पास करने के उपरांत अंत में यहाँ आकर फेल हो जाने की मेरी बिल्कुल इच्छा नहीं थी, और खास करके मनुष्य की इस किशोर अवस्था में जिसके समान महाविस्मयकारी वस्तु संसार में और कोई नहीं है। एक तो वैसे ही मनुष्य की मानसिक गतिविधि बहुत ही दुर्जय होती है, और फिर किशोर किशोरी के मन के भाव तो मैं समझ सकता हूँ, बिल्कुल ही अज्ञेय है। इसीलिए शायद वृंदावन के उन किशोर किशोरी के किशोर लीला चिरकाल से ऐसे रहस्यों से आच्छादित चली आती है। बुद्धि के द्वारा ग्राह्य न कर सकने के कारण किसी ने उसे कहा अच्छी, किसी ने कहा बुरी, किसी ने नीति की दुहाई दी, किसी ने रुचि की, और किसी ने कोई भी बात न सुनी। वे तर्क वितर्क के समस्त घेरों के उल्लंघन से बाहर हो गए। जो बाहर हो गए वे डूब गए, पागल हो गए, और नाच कर रो कर गाकर एकाकार करके संसार को उन्होंने मानो पागल खाना बना छोड़ा। तब जिन लोगों ने बुरी कहकर गालियां दी थी उन्होंने भी कहा, और चाहे जो हो, किंतु ऐसा रस का झरना कहीं और नहीं। जिनकी रुचि के साथ इस लीला का मेल नहीं मिलता था उन्होंने भी स्वीकार किया। इस पागलों के दल को छोड़कर हमने ऐसा गान कहीं नहीं सुना था। किंतु यह घटना जिस आशय को लेकर घटित हुई वो सदा पुरातन है और साथ ही चिर नूतन भी। वृंदावन के वन वन में होने वाली किशोर किशोरी की उस सुंदरतम लीला का अंत किसने कब खोज पाया है? जिसके निकट वेदांत तुच्छ है और मुक्तिफल जिसकी तुलना में बारिश के आगे वारी बिंदु के समान क्षुद्र हैं, न किसी ने खोज पाया और न कभी खोज पाएगा। इसीलिए तो मैंने कहा कि उस समय मेरी वही किशोर अवस्था थी, भले ही उस समय यौवन का तेज और दृढ़ता न आया हो, फिर भी उसका दंभ तो आकर हाजिर हो गया था। आत्मसम्मान की आकांक्षा तो हृदय में सजग हो गई थी। उस समय अपने सखा के निकट अपने को कौन डरपोक सिद्ध करना चाहेगा? इसीलिए मैंने उसी दम जवाब दिया, मैं डरूँगा क्यों? अच्छा तो है, तुम जाओ। इंद्र ने और दूसरा वाक्य खर्च न किया और जल्दी जल्दी पैर बढ़ाता हुआ अदृश्य हो गया। ऊपर सिर पर अंधकार प्रकाश की वह आंख मिचौनी हो रही थी। पीछे बहुत दूर तक अविश्रांत सतत तर्जन गर्जन हो रहा था और सामने वही रेत का किनारा। यह कौन स्थान है? सोच ही रहा था कि इंद्र दौड़ता हुआ आकर सामने खड़ा हो गया। बोला, श्रीकांत, तुझसे एक बात कहने को लौट आया हूँ। यदि कोई मच्छ मांगने आवे तो खबरदार कह देता हूँ, देना मत, हरगिज न देना। ठीक मेरे समान रूप बनाकर भी यदि कोई आवे तो मत देना। कहना तेरे मुंह पर धूल, इच्छा हो तो खुद उठाकर ले जा। खबरदार जो किसी को हाथ से उठाकर दिया, हाथ से उठाकर न देना, भले ही मैं ही क्यों न हूँ। खबरदार। क्यों भाई? लौटने पर बताऊंगा, किंतु खबरदार। यह कहते कहते वह जैसे आया था वैसे ही दौड़ता हुआ चला गया। इस दफे नक से सिर तक मेरे सब रोंगटे खड़े हो गए। जान पड़ा कि मानो शरीर का प्रत्येक शिरा उपशिरा में से बर्फ का गला हुआ पानी बह चला हो। मैं बिल्कुल बच्चा तो नहीं था जो उसके इशारे का मतलब बिल्कुल न भाप सकता। मेरे जीवन में अनेक ऐसी घटनाएं घट चुकी हैं जिनकी तुलना में यह घटना समुद्र के आगे गौ के खुर के गड़े में भरे हुए पानी के समान थी। किंतु फिर भी इस रात्रि की यात्रा में जो भय का मैंने अनुभव किया था उसे भाषा में व्यक्त नहीं किया जा सकता। मालूम होता था कि भय के मारे होश हवाश गुम होने की अंतिम सीढ़ी पर आकर मैंने पैर रख दिया है। प्रतिक्षण जान पड़ता था कि कगार के उस तरफ से मानो कोई झांक झांक कर देख रहा है, और जैसे ही मैं तिरछी दृष्टि से देखता हूँ वैसे ही मानो वह सिर नीचा करके छिप जाता है। समय कटता ही न था, मानो इंद्र न जाने कितने युग के लिए चला गया और लौट कर ही नहीं आ रहा है। ऐसा मालूम हुआ मानो किसी व्यक्ति की आवाज़ सुनी हो। जनेऊ को अंगूठों में सैकड़ों बार लपेटकर मुख नीचा करके कान खड़े करके सुनने लगा। गले की आवाज़ क्रमशः अधिक साफ होने लगी। अच्छी तरह मालूम पड़ने लगा कि दो तीन आदमी बातचीत करते हुए इसी तरफ चले आ रहे हैं। उनमें से एक तो इंद्र है और बाकी दो हिंदुस्तानी। वे हों चाहे जो हों, किंतु उनके मुख की ओर देखने के पूर्व मैंने यह अच्छी तरह देख लिया था कि चांदनी में उनकी छाया जमीन पर पड़ी है या नहीं।
क्योंकि इस अविसंवादी सत्य को मैं छुटपन से ही अच्छी तरह जानता था कि भूतों की छाया नहीं पड़ती। आह, यह तो छाया है, उतनी ही साफ, फिर भी छाया है। संसार में उस दिन किसी भी आदमी ने और किसी वस्तु को देखकर क्या मेरे जैसी तृप्ति पाई होगी, पाई हो या न पाई हो, परंतु यह बात मैं आज बाजी लगाकर कह सकता हूँ कि दृष्टि का परम आनंद जिसे कहते हैं वह यही था। जो लोग आए उन्होंने असाधारण तेजी से उन बड़े बड़े मच्छों को नाव से उठाकर एक जाल जैसे वस्त्र के टुकड़े में बांध लिया और उसके बदले में उन्होंने इंद्र की मुट्ठी में जो कुछ थमा दिया उसने खन से एक मधुर ध्वनि शब्द से अपना परिचय दे दिया। इंद्र ने नाव खोल दी, परंतु बहाव में नहीं छोड़ी। धार के पास पास प्रवाह के प्रतिकूल लग्गी से ठेलते हुए वह धीरे धीरे अग्रसर होने लगा। मैंने कोई बात नहीं की, क्योंकि मेरा मन उस समय उसके विरुद्ध घृणा के भाव से और एक प्रकार के क्षोभ से लबालब भर गया था। किंतु यह क्या, अभी अभी ही तो उसे चंद्रमा के प्रकाश में छाया डालते हुए लौटते देखकर अधीर आनंद से दौड़कर छाती से लगाने के लिए मैं उन्मुख हो उठा था। हाँ, सो मनुष्य का स्वभाव ही ऐसा है, तनिक सा दोष देखते ही कुछ क्षण पूर्व की सभी बातें भूलते उसे कितनी सी देर लगती है। राम राम राम, उसने इस तरह रुपये प्राप्त किए। अब तक मछली चुराने का यह व्यापार मेरे मन में बहुत स्पष्ट तौर से चोरी के रूप में शायद स्थान न पा सका था, क्योंकि लड़कपन से ही रुपये पैसों की चोरी ही मानो वास्तविक चोरी है और सब अनीति भले ही हो, किंतु न जाने क्यों ठीक ठीक चोरी नहीं है। इस तरह की अद्भुत धारणा प्रायः सभी लड़कों को होती है। मेरी भी यही धारणा थी। ऐसा न होता तो इस खन शब्द के कान में जाते ही इतने समय का इतना वीरत्व, इतना पौरुष, सब कुछ क्षण भर में इस प्रकार शुष्क तृष्ण के समान उड़ न जाता। यदि उन मच्छों को गंगा में फेंक दिया जाता अथवा और कुछ कर दिया जाता, केवल रुपयों के साथ उनका संसर्ग घटित न होता, फिर भी हमारी उस मत्स्य संग्रह यात्रा को कोई चोरी कहकर पुकारता तो शायद गुस्से में आकर मैं उसका सिर फोड़ देता और समझता कि उसने वास्तव में जो सजा मिलनी चाहिए वही पाई है। किंतु राम राम, यह क्या? यह काम तो जेल खाने के कैदी किया करते हैं। इंद्र ने बात शुरू की, पूछा, तुझे दूसरा भी डर न लगा क्यों रे श्रीकांत? मैंने संक्षेप में जवाब दिया, नहीं। इंद्र बोला, किंतु तेरे सिवा वहां और कोई बैठा न रह सकता था, यह जानता है तू? तुझे मैं खूब प्यार करता हूँ, मेरा ऐसा दोस्त और कोई नहीं। मैं अब जब आऊँगा सिर्फ तुझे ही लाऊंगा, क्यों आएगा ना? मैंने जवाब नहीं दिया, किंतु इसी समय उसके मुख पर चंद्रमा का जो प्रकाश पड़ा, उससे उसके मुख पर जो कुछ दिखाई दिया, उससे एकाएक मैं अपनी इतनी देर के क्रोध को भूल गया। मैंने पूछा, अच्छा इंद्र, तुमने कभी उन सबको देखा है? किन सबको?
वही जो मच्छ मांगने आते हैं? नहीं भाई, देखा तो नहीं, लेकिन लोग जो कहते हैं वह सुना है। अच्छा, तुम यहाँ अकेले आ सकते हो? इंद्र बोला। मैं तो अकेले ही आया करता हूँ। डर नहीं लगता? नहीं, राम का नाम लेता हूँ, फिर वे किसी तरह नहीं आ सकते। कुछ देर रुककर फिर उसने कहना शुरू किया, राम का नाम कोई साधारण चीज है रे। यदि तू राम का नाम लेते लेते सांप के मुंह में चला जाए तो भी तेरा कुछ न बिगड़ेगा। देखेगा कि डर के मारे सभी रास्ता छोड़ छोड़ कर भागने लगे हैं, किंतु डरने से काम तो नहीं चलता। रेती का किनारा खत्म होते ही कंकड़ों का किनारा शुरू हो गया। उस पार की अपेक्षा इस पार पानी का बहाव बहुत कम था, बल्कि यहाँ तो मालूम हुआ मानो बहाव उल्टी तरफ जा रहा है। इंद्र ने लग्घी उठाकर पतवार हाथ में लेते हुए कहा, वह जो सामने वन सरीखा दिख पड़ता है उसी में से होकर हमें जाना है। यहाँ जरा मैं उतरूंगा, जाऊंगा और आ जाऊंगा, देर न लगेगी। क्यों, उतर जाऊं? यहाँ मैं यह बता दूं कि यहाँ उन सबसे तात्पर्य भूतों से है। बंगाल में प्रवाद है कि अकेले में भूत मछली मांगने आते हैं। इच्छा न रहते हुए भी मैंने कहा, अच्छा क्यों नहीं? नहीं कहने का रास्ता तो मैं एक प्रकार से आप ही बंद कर चुका था, और अब इंद्र भी मेरी निर्भीकता के संबंध में शायद निश्चिंत हो गया था। परंतु बात मुझे अच्छी न लगी। यहाँ से वह जगह ऐसी जंगल सरीखी अंधेरी दिख पड़ती थी कि अभी अभी राम नाम का असाधारण महात्मा श्रवण करने पर भी उस अंधकार में प्राचीन वट वृक्ष के नीचे डोंगी के ऊपर अकेले बैठे रहकर इतनी रात को राम नाम का शक्ति सामर्थ्य जांच करने की मेरी जरा भी प्रवृत्ति न हुई और शरीर में कपकपी होने लगी। यह ठीक है कि मछलियां और नहीं थीं, इसीलिए मछली लेने वालों का शुभागमन तो न हो सकेगा, किंतु उन सब का लोभ मछलियों के ऊपर ही है, यह कौन कह सकता है। मनुष्य की गर्दन मरोड़ कर गुनगुना रक्त पीने और मांस खाने का इतिहास भी तो सुना गया है। बहाव की अनुकूलता और डांड की ताड़ना से डोंगी सर्राटे से आगे बढ़ने लगी। और भी कुछ देर जाते ही दाहिनी बाजू का गर्दन तक डूबा हुआ जंगली झाऊ और कांस का वन माथा उठाकर हम दोनों असीम साहसी मानव शिशुओं की तरफ विस्मय से स्तब्ध हो देखता रहा, और उसमें से कोई कोई झाड़ तो सिर हिलाकर मानो अपना निषेध जताने लगा। बाईं ओर भी उन्हीं के आत्मीय परिजन खूब ऊंचे कंकरीले किनारों पर फैले हुए थे। वे भी उसी भाव से देखते रहे, उसी तरह मना करने लगे। मैं अगर अकेला होता तो निश्चय ही उनका यह संकेत अमान्य नहीं करता, परंतु मेरा कर्णधार जो था उसके निकट ऐसा मालूम हुआ कि मानो एक राम नाम के जोर से उनके समस्त आवेदन निवेदन एक ही बार व्यर्थ हो गए हों। उसने किसी तरफ भौवें न फिराई, दाहिनी ओर के टीले के अधिक विस्तार के कारण यह जगह एक छोटी मोटी झील के समान हो गई थी। फिर उत्तर की ओर मुंह खुला हुआ था। मैंने पूछा, अच्छा, नाव को बांध कर ऊपर जाने का घाट तो नहीं है? तुम जाओगे किस तरह? इंद्र बोला, यह जो बड़का वृक्ष है उसके पास ही छोटा सा घाट है। कुछ देर से न जाने कैसी दुर्गंध बीच बीच से हवा के साथ नाक तक आ रही थी। एकाएक एक हवा के झोंके के साथ वह दुर्गंध इतनी निकट होकर नाक में लगी कि असहाय हो गई। जितना ही आगे बढ़ते थे वह उतनी ही बढ़ती थी। नाक पर कपड़ा दबाते हुए मैं बोला, निश्चय ही कुछ सड़ गया है इंद्र। इंद्र बोला, मुर्दे सड़ गए हैं। आजकल भयानक कालरा जो फैल गया है, सभी तो लाशों को जला पाते नहीं, मुंह पर जरा आग छुआ कर छोड़ जाते हैं। सियार और कुत्ते उन्हें खाते हैं और वे सड़ती हैं, उन्हीं के तो इतने गंध है। लाशों को किस जगह फेंक जाते हैं भैया? वहां से लेकर यहाँ तक सब तो स्मशान ही है, जहाँ चाहे फेंक देते हैं और इस बड़के नीचे घाट पर स्नान करके चले जाते हैं। अरे दूर, डर क्या है? वे सियार सियार आपस में लड़ रहे हैं। अच्छा आ, मेरे पास आकर बैठ। मेरे गले से आवाज न निकलती थी। मैं किसी तरह घिसट कर उसके गोद के निकट जाकर बैठ गया। पल भर के लिए मुझे स्पर्श करके और हंसकर वह बोला, डर क्या है श्रीकांत? कितनी दफे रात को मैं इस रास्ते से आया गया हूँ। तीन बार राम का नाम लेने से फिर किसकी ताकत जो पास में फटके? उसे स्पर्श करके मानो मेरी देह में जरा चेतना आई। मैंने अस्फुट स्वर में कहा, नहीं भाई, तुम्हारे दोनों पैर पड़ता हूँ, यहाँ पर कहीं मत उतरो, सीधे ही चलते चलो। उसने फिर मेरे कंधों पर हाथ रखकर कहा, नहीं श्रीकांत, एक दफे जाना ही पड़ेगा। यह रुपये दिए बिना काम न चलेगा। वे बैठे राह देख रहे होंगे। मैं तीन दिन से उनके पास नहीं आ पाया। रुपये कल दे देना ना भाई। नहीं भाई, ऐसी बात मत कर। अच्छा मेरे साथ तू भी चल, किंतु किसी से यह बात कहना मत। मैं धीरे से ना कहकर उसे उसी तरह स्पर्श किए हुए पत्थर का नाई बना बैठा रहा। गला सूख कर काठ हो गया था, किंतु हाथ बढ़ाकर पानी पी लूं या हिलने डुलने की कोई चेष्टा करूं, यह शक्ति मुझमें नहीं रह गई थी। पेड़ों की छाया के बीच में आ पड़ने से पास ही वह घाट दिख पड़ा जहां हमें नीचे उतरना था। वह स्थान ऊपर पेड़ वगैरह न होने से म्लान ज्योत्सना के प्रकाश में खूब प्रकाशमान हो रहा था। यह देखकर इतने दुख में भी मुझे थोड़ा आराम मिला। घाट के कंकड़ों में जाकर डोंगी धक्का न खा जाए, इसीलिए इंद्र पहले से ही उतरने के लिए प्रस्तुत होकर डोंगी के मुख के पास तनिक खिसक आया था। किनारे लगते न लगते वह उस पर से फांद पड़ा और फांदते ही भयभीत स्वर में उफ कर उठा। मैं उसके पीछे ही था, इसलिए दोनों की नज़र उस वस्तु पर प्रायः एक ही साथ पड़ी। उस समय वह नीचे था और मैं नौका के ऊपर।
शायद मेरे जीवन में अकाल मृत्यु कभी उतने करुणा रूप में नज़र न आई थी। वह कितनी बड़ी व्यथा का कारण होती है, यह बात उस तरह न देखी जाए तो शायद और तरह से नहीं जानी जा सकती। गंभीर रात्रि में चारों दिशाएँ निबिड़ स्तब्धता से परिपूर्ण थी। सिर्फ़ बीच बीच में झाड़ झंखाड़ों में से कहीं श्मशानचारी सियारों का क्षुधार्त कलह चित्कार, कहीं वृक्षों पर सोते हुए अर्धसुप्त बृहत काय पक्षियों के पंखों की फड़फड़ाहट और बहुत दूर से आया हुआ तीव्र जल प्रवाह का हू हू अंतर्नाद सुनाई पड़ता था। हम दोनों इन सब के बीच निर्वाक, निस्तब्ध होकर उस महाकरुण दृश्य की ओर देख रहे थे। एक छह सात वर्ष का गौरवर्ण हृष्ट पुष्ट बालक पड़ा हुआ दिखाई दिया, जिसका सर्वाक्ष पानी में डूबा हुआ था और सिर्फ़ सिर घाट के ऊपर था। शायद सियार हाल ही में उसे पानी से बाहर निकाल रहे थे और अब केवल हमारे आकस्मिक आगमन के कारण कहीं पास ही खड़े हुए हमारे जाने की राह देख रहे हैं। बहुत करके उसे मरे हुए तीन चार घंटे से अधिक नहीं हुए होंगे। मानो वह बेचारा विसूचिका की दारुण यातना भोग कर माता गंगा की हो गोद में सो गया था और माँ मानो बड़ी सावधानी से उसकी सुकुमार सुंदर देह को अभी अभी अपनी गोद से उतार कर बिछौने पर सुला रही थी। इस तरह कुछ जल और कुछ स्थल पर पड़ी हुई उस सोते हुए शिशु की देह पर हमारी आँखें जा पड़ी। मुख ऊपर उठाया तो देखा कि इंद्र की दोनों आँखों में आंसुओं के बड़े बड़े बिंदु झड़ रहे हैं। वह बोला तो जरा हटकर खड़ा हो जा श्रीकांत, मैं इस बेचारे को नौका में रखकर टीले के उस झाऊ वन के भीतर रखे आता हूँ। यह सत्य है कि उसकी आँखों में आँसू देखते ही मेरे आँखों में भी आँसू आ गए, किंतु इस छूने ऊने के प्रस्ताव में मैं एक बारगी संकुचित हो उठा। इस बात को मैं अस्वीकार नहीं करता कि दूसरे के दुख में दुखी होकर आँखों से आँसू बहाना सहज नहीं है, किंतु इसी कारण उस दुख के बीच अपने दोनों हाथ बढ़ाकर जुट जाना बहुत अधिक कठिन काम है। उस समय छोटी बड़ी न जाने कितनी जगहों से खिंचाव पड़ता है। अव्वल तो मैं इस पृथ्वी के शिरोभूत हिंदू घर में विशिष्ट इत्यादि के पवित्र पूज्य रक्त का वंशधर होकर जन्मा। इसीलिए जन्मगत संस्कारों के वश में मैंने सीख रखा था कि मृत देह को स्पर्श करना भी एक भीषण कठिन व्यापार है। दूसरे, इनमें न जाने कितने शास्त्रीय विधि निषेधों की बाधाएँ हैं और कितने तरह तरह के कर्मकांडों का घटाटोप है। इसके सिवाय यह किस रोग से मरा है, किसका लड़का है, किस जाति का है, आदि कुछ न जानते हुए और मरने के बाद यह ठीक तौर से प्रायश्चित करके घर से बाहर हुआ या नहीं, इसका पता लगाए बिना इसे स्पर्श किस तरह किया जा सकता है।
कुंठित होकर जैसे ही मैंने पूछा, किस जाति का मुर्दा है और क्या तुम इसे छुओगे? कि इंद्र ने आगे बढ़कर एक हाथ उसकी गर्दन के नीचे और दूसरा हाथ घुटनों के नीचे देकर उसे सूखे तिनकों के समान उठा लिया और कहा, नहीं तो बेचारे को सियार नोच नोच कर खा जाएँगे। आह, इसके मुँह से तो अभी तक औषधियों की गंध आ रही है रे। यह कहते कहते उसने नौका की उस तख्त पर, जिस पर कि पहले मैं सोया था, उसे सुला दिया और नाव को ठेलकर स्वयं भी चढ़ गया। बोला, मुर्दे की क्या जात होती है रे? मैंने तर्क किया, क्यों नहीं होती? इंद्र बोला, अरे यह तो मुर्दा है, मरे हुए की क्या जात? यह तो वैसा ही है जैसे हमारी डोंगी, इसकी भला क्या जात? आम या जामुन जिसकी भी काठ की बनी हो, अब तो यह डोंगी ही है। इसे डोंगी छोड़कर कोई आम या जामुन तो नहीं कह सकता, समझा कि नहीं? यह भी उसी तरह है। अब मालूम होता है कि यह दृष्टांत निरे बच्चों का सा था, किंतु अंतर में यह भी तो अस्वीकार करते नहीं बनता कि यही कहीं इसी के बीच एक अति तीक्ष्ण सत्य अपने आप को छुपाए हुए बैठा है। बीच बीच में ऐसी ही खरी बातें वह कह जाया करता था। इसीलिए मैंने अनेक दफे सोचा है कि इस उम्र में किसी के पास कुछ भी शिक्षा पाए बगैर, बल्कि प्रचलित शिक्षा संस्कारों को अतिक्रम करके इन सब तत्वों को उसने कहाँ से पाया। किंतु अब ऐसा जान पड़ता है कि उम्र बढ़ने के साथ मानो मैंने इसका उत्तर भी पा लिया हो। कपट तो मानो इंद्र में था ही नहीं, उद्देश्य को गुप्त रखकर तो वह कोई काम करना जानता ही न था। इसीलिए मैं समझता हूँ उसके हृदय का वह व्यक्तिगत विच्छिन्न सत्य किसी अज्ञात नियम से वंशवर्ती होकर उस विश्वव्यापी अविच्छिन्न निखिल सत्य का साक्षात करके अनायास ही बहुत ही सहज में उसे अपने आप में आकर्षित कर आत्मसात कर सकता था। उसकी सरल शुद्ध बुद्धि पक्के उस्ताद की उम्मीदवारी किए बगैर ही समस्त व्यापार को ठीक ठीक अच्छी तरह जान लेती थी। वास्तविक अकपट सहज बुद्धि ही तो संसार में परम और चरम बुद्धि है, उसके ऊपर और कुछ भी नहीं। अच्छी तरह देखने पर मिथ्या नाम की किसी भी वस्तु का अस्तित्व इस विश्व ब्रह्मांड में नजर नहीं आता। मिथ्या तो सिर्फ मनुष्य के मानने का एक और फल मात्र है। सोने को पीतल मानना भी मिथ्या है और पीतल को सोना मानना भी, परंतु इससे सोने अथवा पीतल का क्या जाता है? तुम्हारी जो इच्छा हो वह मानो, वह तो जो कुछ है सो रहेगा ही। सोना समझकर उसे संदूक में बंद कर कर रखने से उसके वास्तविक मूल्य में वृद्धि नहीं होती और पीतल कहकर बाहर फेंक देने से उसका मूल्य नहीं घट जाता। उस दिन भी वह पीतल ही था और आज भी पीतल ही है। तुम्हारे मिथ्या के लिए तुम्हें छोड़कर और कोई भी उत्तरदायी नहीं है। इस विश्व ब्रह्मांड का समस्त ही परिपूर्ण सत्य है। इसलिए इंद्र ने इस असत्य को अपने अंदर में जाने या अनजाने में कभी भी स्थान न दिया।
इसीलिए उसकी विशुद्ध बुद्धि मंगल और सत्य को ही प्राप्त करती है। तो इसमें विचित्र ही क्या हुआ? किंतु यह बात उसके लिए विचित्र न होने पर भी मैं यह नहीं कह सकता कि किसी के लिए भी विचित्र नहीं है। ठीक इसी बहाने मैंने अपने जीवन में ही इसका जो प्रमाण पाया है, उसे कह देने का लोभ मैं यहाँ संवरण नहीं कर सकता। उक्त घटना के दस ग्यारह वर्ष के बाद एकाएक एक दिन शाम के वक्त यह संवाद मिला कि एक वृद्धा ब्राह्मणी उस मोहल्ले में सुबह से मरी पड़ी है। किसी तरह भी उसके क्रियाकर्म के लिए लोग नहीं जुटते। न जुटने का हेतु यह कि वह काशी यात्रा से लौटते समय रास्ते में रोगग्रस्त हो गई और उस शहर में रेल से उतरकर सामान्य परिचय के सहारे जिनके घर आकर उसने आश्रय ग्रहण किया और दो रात रहकर आज सुबह प्राण त्याग किया, वे महाशय विलायत से लौटे हुए थे और बिरादरी से अलग थे। वृद्धा का यही अपराध था कि उसे नितांत निरुपाय अवस्था में उस बिरादरी से खारिज घर में मरना पड़ा। खैर, अग्नि संस्कार करके दूसरे दिन सुबह वापस आकर मैंने देखा कि हर एक घर के किवाड़ बंद हो गए हैं। सुनने में आया कि गत रात को 11 बजे तक हरिकेन लालटेन हाथ में लिए हुए पंच लोगों ने घर घर फिरकर स्थिर कर दिया है कि इस अत्यंत श्राद्ध विरुद्ध दाह करने के कारण इन कुलंगारों को सिर मुड़ाना होगा, अपराध स्वीकार करना होगा और एक ऐसी वस्तु खानी पड़ेगी जो कि सुपवित्र होते हुए भी खाद्य नहीं है, अर्थात गोबर। उन्होंने घर घर जाकर स्पष्ट शब्दों में कह दिया कि इसमें उनका कोई हाथ नहीं, क्योंकि अपने जीते जी वे समाज में किसी भी तरह का यह अशास्त्रीय काम नहीं होने दे सकते। हम लोग और कोई उपाय न रहने पर डॉक्टर साहब के शरण में गए। वे ही उस शहर में सर्वश्रेष्ठ चिकित्सक थे और बिना दक्षिणा के ही बंगालियों की चिकित्सा कर दिया करते थे। हमारी कहानी सुनकर डॉक्टर महाशय क्रोध से सिलग उठे और बोले, जो लोग इस तरह लोगों को सताते हैं, उनके घरों में यदि कोई मेरी आंखों के सामने बिना चिकित्सा के मरता होगा तो भी मैं उस ओर आंख उठाकर नहीं देखूंगा। न मालूम किसने यह बात पंचों के कान तक पहुंचा दी। बस शाम होते न होते मैंने सुना कि सिर मुड़ाने की जरूरत नहीं, सिर्फ अपराध स्वीकार करके उस सुपवित्र पदार्थ को खा लेने से काम चल जाएगा। हमारे स्वीकार न करने पर दूसरे दिन सुबह सुना गया, अपराध स्वीकार कर लेने से ही काम हो जाएगा, वह पदार्थ न खाना हो तो न सही। इसे भी न स्वीकार करने पर सुना गया कि चूंकि यह हम लोगों का प्रथम अपराध है, इसीलिए उन्होंने उसे यूं ही माफ कर दिया है, प्रायश्चित करने की कोई ज़रूरत नहीं। किंतु डॉक्टर साहब बोले, ठीक है कि प्रायश्चित की कोई ज़रूरत नहीं, परंतु दो दिनों तक इन्होंने जो क्लेश किया है उसके लिए यदि प्रत्येक आदमी आकर क्षमा प्रार्थना न करेगा तो फिर जैसा कि वह पहले कह चुके हैं वैसा ही करेंगे, अर्थात किसी के भी घर न जाएंगे। इसके बाद उसी दिन संस्थान के समय डॉक्टर साहब के घर एक एक करके सभी वृद्ध पंचों का शुभागमन होना शुरू हो गया। आशीर्वाद दे देकर उन्होंने क्या क्या कहा, उसे तो अवश्य ही मैंने नहीं सुना, किंतु दूसरे दिन देखा कि डॉक्टर साहब का क्रोध ठंडा हो गया है और हम लोगों को भी प्रायश्चित करने की ज़रूरत नहीं रही है। जाने दो, क्या कह रहा था और क्या बात बीच में आ पड़ी। किंतु वह चाहे जो हो, मैं निश्चयपूर्वक जानता हूँ कि जो लोग जानते हैं वे इस नाम धामहीन विवरण से ही पूरा सत्य प्राप्त कर लेंगे। मेरे कहने का मूल विषय यह है कि इंद्र ने उस उम्र में अपने अंतर के मध्य में जिस सत्य का साक्षात कर लिया था, वह इतने बड़े बड़े पंच सरदार इतनी उम्र तक भी इसका तत्व न जान सके थे। और डॉक्टर साहब यदि उस दिन इस प्रकार उनके शास्त्र ज्ञान की चिकित्सा न कर देते तो कभी उनकी यह व्याधि अच्छी होती भी या नहीं, सो तो जगदीश्वर ही जाने। टीले पर आकर आधे डूबे जंगली झाऊ के अंधकार में जल के ऊपर उस अपरिचित शिशु की देह को इंद्र ने जब अपूर्व ममता के साथ रख दिया, तब रात्रि अधिक नहीं थी। कुछ देर तक वह उस शव की ओर माथा झुकाए रहा और अंत में जब उसने मुंह उठाकर देखा, तब धुंधली चांदनी में उसका मुख जितना कुछ दिखाई दिया वह मलिन था और उसके सूखे मुख पर ठीक वैसा ही भाव प्रकट हो रहा था जैसे कोई कान उठाकर किसी की राह देख रहा हो। मैं बोला, इंद्र अब चलो। इंद्र ने बोला, कहाँ? अभी जहाँ चलने के लिए तुमने कहा था? रहने दो, आज नहीं जाऊंगा। मैं खुश होकर बोला, ठीक, यही अच्छा है भाई, चलो घर चलें। प्रत्युत्तर में इंद्र मेरे मुंह की ओर देखकर बोला, हाँ रे श्रीकांत, मरने पर मनुष्य का क्या होता है जानता है? मैंने तुरंत ही जवाब दिया, नहीं भाई, नहीं जानता। अब तो तुम घर चलो, वे सब स्वर्ग चले जाते हैं। भैया मैं तुम्हारे पैर पड़ता हूँ, तुम मुझे मेरे घर पहुँचा आओ। इंद्र ने मानो कुछ सुना ही नहीं और कहा, सभी लोग तो स्वर्ग नहीं जा सकते, इसके सिवाय कुछ समय तक तो सभी को यहाँ रहना पड़ता है। देखो, मैंने जब उसको जल के ऊपर सुला दिया था तब उसने धीरे से साफ साफ कहा था, भैया। मैं कांपते हुए स्वर से रोते हुए बोल उठा, क्यों मुझे डराते हो भाई, मैं बेहोश हो जाऊंगा। इंद्र ने न तो कुछ कहा और न ही अभय दिया। धीरे से डांड को हाथ में लेकर उसने नाव को झाऊ वन से बाहर निकाल दिया और फिर सीधा चलने लगा। मिनट दो मिनट चुप रहकर उसने गंभीर मृदु स्वर में कहा, श्रीकांत, मन ही मन राम नाम ले ले, वह नौका छोड़कर नहीं गया है, हमारे पीछे ही बैठा है। शेष कहानी अगले भाग में। धन्यवाद।